महामारी की दूसरी लहर के बीच और तीसरी लहर की संभावना से भारत की अर्थव्यवस्था मुश्किल में फंसती दिख रही है। महामारी की वजह से बने डर ने अर्थव्यवस्था पर दबाव बढ़ा दिया है। कई आर्थिक सर्वे एजेंसियों ने मुश्किल वक्त में RBI द्वारा GDP ग्रोथ को लेकर लगाए जा रहे अनुमानों पर सवाल खड़े कर दिए थे और अब RBI की ओर से इस पर जवाब आ गया है। RBI ने भी मान लिया है कि जो अनुमान लगाया गया था वो कुछ ज्यादा था। तो क्या है RBI का बयान, देखिए ये रिपोर्ट। दुनिया की तमाम सर्वे एजेंसियां दावा कर रही हैं कि भारत की GDP ग्रोथ इस साल 9 प्रतिशत के आसपास रहेगी। एसबीआई की रिपोर्ट में तो इसे 7.9 प्रतिशत के करीब बताया गया है, लेकिन RBI का दावा था कि वित्त वर्ष 2021-22 में देश की GDP डबल डिजिट में रहेगी। RBI का अनुमान था कि 10.5 प्रतिशत की दर से देश की GDP ग्रोथ करेगी, लेकिन महामारी की दूसरी लहर में सरकार की फेल हुई रणनीति ने अब RBI के अनुमानों को भी फेल कर दिया है। RBI की ओर से साफ कर दिया गया है कि इस साल देश की GDP को लेकर जो अनुमान पहले जताया गया था, हकीकत में GDP ग्रोथ उससे कम रहेगी। RBI ने इस साल साढ़े नौ प्रतिशत की दर से GDP ग्रोथ का अनुमान लगाया है। ये अनुमान भी उसी सूरत में है जब देश में महामारी की तीसरी लहर नहीं आती है। यदि महामारी की तीसरी लहर आई तो ये अनुमान और भी कम हो सकते हैं। इस बीच रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास की अध्यक्षता वाली मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी ने रेपो दर और रिवर्स रेपो दरों में किसी भी तरह का बदलाव न करने की बात कही है। RBI गवर्नर ने कहा कि एमपीसी का मानना है कि 2021 की दूसरी छमाही में आर्थिक गतिविधियों की जो रफ्तार बनी थी उसे फिर से हासिल करने के लिए इस समय चारों तरफ से नीतिगत समर्थन की आवश्यकता है। हमें आर्थिक क्षेत्र में जो बेहतर शुरुआत हुई थी उसे आगे बढ़ाना है। इसके साथ ही RBI गवर्नर ने नीतिगत दरों में और कटौती की गुंजाइश का संकेत भी दिया। उन्होंने कहा कि अर्थव्यवस्था पर महामारी के प्रभाव को कम करने और लंबे समय तक वृद्धि को बनाए रखने के वास्ते जब तक जरूरी होगा मौद्रिक नीति का रुख उदार रखा जाएगा। DB Live की रिपोर्ट।